एकदम सही वीडियो पे आप लोग ने क्लिक किया है आज की इस वीडियो में हाँ आप लोग को बताएंगे कि किस तरह से आप लोग को बोर्ड एक्जाम में किसी भी बोर्ड एक्जाम में आप लोग को पेपर को लिखना है ये आप लोग को कला आना चाहिए तो आज की इस वीडियो हैं आप लोग को तीन टिप सेयर करने वाल हैं कि बोर्ड एक्जाम में आप लोग को किस तरह से कोपी को लिखना है अगर आप लोग तीन टिप समझ गए तो आप लोग का बोर्ड एक्जाम में एक भी मार्क्स काटना किसी भी टीचर के बस के बात नह तो इस बीडियो को आन तक जरूर देखिएगा तब आप लोग को समझ में आ जागा अगर आप लोग के पास 5 से 7 मिनट टाइम है तो इस बीडियो को जरूर दीजे अगर आपके पास टाइम नहीं है बोड एक्जाम में आप लोग को बेहतर मार्क्स नहीं लाना तो इस बीड लिखे हैं 100 marks लेकिन मेरा 50 marks आ रहा है, 20 marks आ रहा है, 80 marks आ रहा है, इस तरह से मेरा marks आ रहा है, तो वो सारा reason आप लोग को पदा चल जागा इस वीडियो में, तो वीडियो को अंतक जोड देखिएगा, इसमें ये आप लोग को ध्यान देना हो कि तेज होना सबसे important नहीं, बोर आप लोग को बहतर तरीके से copy लिखने आ गया, तो आप लोग को topper तक बन सकते हैं, बढ़ियां से बढ़ियां आप लोग का marks उट सकता है, अगर आप लोग उन्हें ये तीन टिप्स समझ लिया, तो आप लोग टॉपर तक बन सकते हैं, बहतर marks आप लोग का एकदम आ है तो आपको heading देना sort type question ठीक है sort type question है तो उसका heading दे जीजे और आप लोग question count करी है वहाँ पर पढ़ लीजे कि आप लोग का कितना question है माल लेते हैं आपका 27 question है उसमें से आपको 15 question बनाना है तो 15 question बनाना है तो कितना student यहाँ पर गलती यह करता है कि सीधे 15 से start करेगा फिर सीधे 15 के बाद 25 पर आजाएगा फिर सीधे आपका आजाएगा 1 पर फिर 8 पर फिर 13 पर इस तरह से आता है तो यह सबसे बड़ा गलती आप लोग करते हैं अगर जो student इस तरह से करते हैं अगर नहीं पता है तो समझ लीजे इस तरह से exam में भूल करके भी आपको नहीं करना है आप लोग देख लिए कि हमको 27 question में से आपको answer कितना दे सकते हैं आप लोग माल लेते हैं 27 में से 15 दे सकते answer तो आप लोग count कर लिए हमको question अगर आप लोग को 15 question उसमें से आता है तो आप लोग देखिए कि माल लेते हैं आपका पहला question आ रहा है फिर उसके बाद 5 वा रहा है फिर उसके बाद 8 वा रहा है तो उसी type से बनाई है order में बनाई है ऐसा नहीं कि direct उचलना है यहां से 2 के बाद सीधे 25 पाचिस के बाद सीधे 1 1 के बाद सीधे 9 ऐसा नहीं करना है क्योंकि देखिए वहाँ पे stress बहुत ज़्यादा रहता है teacher को यतना सारा copy देख करके ही उसका stress रहता है mind में कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी हमको copy को check कर देना है serial तरीके से आप लोग लिखे ऐसा नहीं बोल रहा है कि पहला से start करो 15 तक लिखो यह कम नहीं करना है अप लोग को देखना है लेकिन यही देखना है कि आप लोग को एक order में लिखना है पहला cancer आ रहा है पहला लिखे उसके बाद 5 वा लिखे छठा, सतों, आठों, आठों के बाद सिधे आपका 14 नमबर आ रहा है तो 14 बनाई है, 15 बनाई है फिर उसके बाद आपका 20 अदर 20 बनाई है ऐसे करना है यह नहीं कि उच्छालना नहीं है आप लोग को समझ में आ गया होगा ठीक है, हाँ, तो यह आपको करना है यह सबसे में पहला पॉइंट है अगर लॉंग में भी करना है तो ऐसा ही करना है, सौट में भी आप लोग को एंसर देना है तो भी इसी तरह से करना है लेकिन आप लोग को उपफर हेडिंग जरूर दे देना है कि आपको short answer type लिख रहे हैं, कि long answer type question का answer दे रहे हैं, यह जरूर लिखना है, ठीक है, तो पहला बात तो यह हो गया, ठीक है, अब दूसरा आप लोग tip समझेगा, दूसरा tip यह है कि आप लोग हर में सब board exam में, दो pen का यूच करिएगा, दो pen काने का मतलब यह भी नहीं कि लाल black ही चलता है, और तो दूसरा चलता नहीं है, board exam में, ठीक है, कहीं भी exam में आप लोग को देना होगा, तो दो ही column का यूच करिएगा, एक blue और black, तो दूसरा tip यह है कि दो pen यूच करने का फायदा यह होगा, अगर आप लोग question का answer लिख रहे हैं, अगर आप लोग को किसी च से लिख रहे हैं, तो blue का सिर्फ यूच इसलिए करना है, आपको highlight करने के लिए, कहीं पर भी आप लोग को लगे कि हाँ, इसको highlight करना चाहिए, यह बहतर point है, तो वहाँ पर आपको highlight कर देना है, तो आपको highlight कर देना है, ठीक है, वहाँ पर underline कर देना, ताकि examiner का, जो check कर उसका focus वहीं पर जाए, यह दूसरा tip से आपको underline करने का, अगर आप लोग math का question solve करें, तो आप लोग को क्या करना है, last में, अगर आपका answer आ रहा है, तो उसको box में जरूर pack कर दीजए, box आप लोग को बना के उसको answer को pack कर देना, उससे क्या इदम बेहतर लगता है, इदम का, माल लेते हैं, math का अगर आप लोग question का answer करें, तो last में आप लोग को क्या करना है, last दो, आप लोग को last page में ये करना है, कि उसको rough लिखना है, ठीक है, आपको क्या करना है, last page में rough जरूर करना है, ताकि वो examiner जो check करने वाला teacher है, वो आपका जरूर देखें कि हाँ, rough कि किया है, कि वो direct किया है, rough अगर आप लोग करते हैं, तो उसको ये पदा चलेगा कि ये कहीं से चोरी नहीं किया हुआ है, ये सारा चीज अपने से लिखा हुआ है, सारा calculation खुसे किया है, तो ये आप लोग को जरूर करना है, last में rough वर्क जरूर करना है, last page में, जितना rough करना और लास्ट पेज में आप लोग रफ करिए और लास्ट में अगर आप लोग पूरा सारा सॉल्व कर लिए तो आपको जो रफ लिखे ना लास्ट में आप लोग को पेज में रफ लिख देना है ठीक है रफ लिखना है उसी में रफ आप लोग को करना है और आपको कोपी सारा बाद आप लोग को उसको ऐसे cross कर देना रफ जो आप लोग किये ना उसको आपको ऐसे cross कर देना है ताकि उसको पता चले कि हाँ यह यह आपका rough किया हुआ है इससे हमको कोई लेना देना नहीं है आप लोग इन तिन टिप्स को follow करते हैं तो आप लोग का marks जो board exam में होगा एक check हो गया लिखने में गलती हो गया तो आप लोग को क्या करना है उसको ऐसे dark नहीं करना है सिर्फ एक बार में आपको line cross कर देना है कि यह आपका काटा हुआ है ठीक है वो आपको सिर्फ ऐसे cut करके दिखा देना है ऐसा नहीं कि पूरा dark कर दिए उसको highlight कर दिए कि देखिए म आपको highlight नहीं करना है उसको बस ऐसे cut कर देना है उससे ज्यादा नहीं करना था तो यह सारा चीज़ आप लोग को follow करना है बोड़ एक्जाम में बहतर से बहतर आपका marks जरूर आएगा अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा तो एक like जरू करिएगा चैनल पर पह अगर आप लोग चाहते हैं लाइब क्लास को अटेंड करना तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साम साथ बजे जितना होसा कि आप लोग जुड़िये आप लोग को मज़ा आएगा कुशन करने में और आप लोग को मार्क्स बेहतर से बेहतर आ सकेगा बोड एक्दाम म तो चलिए आज के लिए इस वीडियो को जादस जादस सेर जरूर करिएगा अपने फ्रेंड के साथ ताकि सब्सक्राइब करके जादस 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 बोड एक्दाम में मार्क्स ला सकें वो सीखें कि इस तरह से हमको बोड एक्दाम में मार्क्स को उठाना है तो चलिए आ बैसके लित नहीं, फिर में लुकते हैं प्लॉक से नहीं,